नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों हम लोग जानेंगे अभिक्रिया की अर्धायु के बारे में, यानी halflifeperiod के बारे में हम लोग जिक्र करेंगे। दोस्तों ये अभिक्रिया की अर्धायु है क्या और किसे कहते हैं। यहाँ पर दोस्तों आप लोग देख पा रहे हैं किसी अभिक्रियक में अभिकारक की प्रारंभिक सांद्रता के आधे होने में जितना समय लगता है उसे अर्ध आयु कहते हैं, इसे टी हाफ से डिनोट करते हैं। अब जरा आप लोग ध्यान दीजिएगा, यहाँ पर ध्यान दीजिए दोस्तों, किसी अभिक्रियक बात किसी अभिक्रिया यानी अभिकारक में अभिकारक किसी अभिक्रियक यानी अभिक्रिया में अभिकारक की प्रारंभिक सांद्रता के आधे होने में, दोस्तों ये जो रिएक्टेंट होता है कोई चीज, जैसे सपोज मान लीजिए हमारे पास एक रिएक्शन है ऐसे, R is arrow mark product, ये रिएक्टेंट है दोस्तों, ये प्रोडक्ट है। तो इस दोस्तों रिएक्टेंट को आधा होने में जो समय लग जाए उसी को हम लोग अभिक्रिया का अर्धायु कहते हैं। अच्छा चलिए इस वैल्यू को जरा हम लोग निकालते हैं। अभिक्रिया के अर्धायु के दोस्तों हम लोग वैल्यू को कैसे निकालेंगे, जरा आप ध्यान दीजिएगा। यहाँ पर दोस्तों अभी हमने आपको इसके पूर्व वीडियो लेक्चर में प्रथम कोट की अभिक्रिया के बारे में बताया। तो प्रथम कोट की अभिक्रिया क्या होता है दोस्तों, K equal to two point three zero three upon T into log A upon A minus X base ten होता है। जब दोस्तों टाइम यहाँ पे हम क्या रखेंगे, टी हाफ, यानी समय को अगर आधा कर दिया जाए, जरा आप समझिएगा, समय को दोस्तों अगर हम आधा कर दें तो कंसंट्रेशन में भी चेंजिंग आधा हो जाएगा। अभी दोस्तों टी है यानी पूरा समय है, अभी पूरा समय है, तो दोस्तों इस पूरे समय में जब हम समय को क्या करते हैं, आधा कर देते हैं, तो इसके कंसंट्रेशन वैल्यू में भी आधी चेंजिंग हो जाती है, यानी K equal to A upon two हो जाता है। बात समझ में आ रही है? तो दोस्तों X equal to A upon two, यानी इसे सांद्रण में ये यक्स दोस्तों सांद्रण में ये दोस्तों इनिशियल सांद्रण था, जब चेंजिंग होता है तो यक्स चेंजिंग होता है तो इनिशियल में से हमने क्या किया, इनिशियल ए ये है, ए है, तो जो चेंजिंग होता है यक्स, यक्स चेंजिंग था तो इनिशियल यानी ए, ए में से हमने इस चेंजिंग को यक्स को माइनस कर दिया, तो यही तो है ना दोस्तों। के इक्वल टू क्या हुआ, ए अपान टू, राइट। अब यहाँ पर आप ध्यान दीजिए, के इक्वल टू क्या हो जाएगा दोस्तों, two point three zero three, T का वैल्यू हमने क्या रखा, T half, log A upon A minus X, A minus A upon two, ठीक, यक्स का वैल्यू हमने अपान टू रख दिया। अब यहाँ पर दोस्तों ध्यान दीजिए, K equal to two point three zero three upon T half, right, log A upon A log A upon two एक का दो एक का दो, दो में से एक माइ-, मा-, माइनस हुआ ए अपान टू, ठीक। अब दोस्तों यहाँ पर क्या हो, क्या हो जाएगा, ये K equal to two point three zero three upon T half log two, ये ऊपर चला जाएगा, इससे कैंसिल हो जाएगा। अब दोस्तों लॉग टू का वैल्यू रखेंगे, जब लॉग टू का वैल्यू रख के यहाँ पे दोस्तों जब आप मल्टीप्लाई करते हैं तो के इक्वल टू आता है zero point six nine three two upon T half. दरअसल दोस्तों यही है अभिक्रिया की अर्धायु। आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा दोस्तों और इसे आप तैयार कर लीजिए। इसी को दोस्तों हम लोग कहते हैं अभिक्रिया की अर्धायु, halflifeperiod. और इनसे संबंधित थोड़ा हम लोग न्यूमेरिकल के बारे में जिक्र करते हैं, यहाँ पर ध्यान दीजिए। एक इससे संबंधित बड़ा सिंपल न्यूमेरिकल है। प्रथम कोटि की एक अभिक्रिया के लिए वेग स्थिरांक के का मान पाँच दशमलव पाँच गुणे दस घाते माइनस चौदह सेकेंड इनवर्स पाया गया। यानी दोस्तों एक प्रथम कोटि की अभिक्रिया के लिए वेग स्थिरांक यानी के का जो मान है इतना दिया है, पाँच दशमलव पाँच गुणे दस घाते माइनस चौदह सेकेंड इनवर्स पाया गया। इस अभिक्रिया के लिए अर्धायु की गणना करना है। दोस्तों इस अभिक्रिया के लिए अर्धायु की गणना करना है, तो कैसे गणना करेंगे चलिए इसके बारे में जरा हम लोग देखते हैं। अब दोस्तों आप लोग ध्यान दीजिए, प्रथम कोटि की अभिक्रिया के लिए अर्धायु टी हाफ इक्वल टू कितना है, zero point six nine three two upon K, right. दोस्तों के बराबर यहाँ पर क्या हो जाएगा, zero point six nine three two upon T half. तो टी हाफ दोस्तों बराबर क्या हो जाएगा, zero point six nine three two upon K. K का वैल्यू दोस्तों कितना दिया था, पाँच दशमलव पाँच गुणे दस घाते माइनस चौदह सेकेंड इनवर्स। अभी दोस्तों वैल्यू जब आप भाग देंगे तो one point two six ten to power minus sorry one point two six ten to power thirteen second हो जाएगा, राइट। अब दोस्तों यहाँ पर ध्यान दीजिए, प्रथम कोटि की अभिक्रिया में एक हम दूसरे न्यूमेरिकल के बारे में बात कर रहे हैं। प्रथम कोटि की अभिक्रिया में 40 सेकंड में एक पदार्थ की सांद्रता प्रारंभिक सांद्रता की आधी रह जाती है। हमने क्या कहा, प्रथम कोटि की अभिक्रिया में 40 सेकंड में एक पदार्थ की सांद्रता प्रारंभिक सांद्रता की आधी रह जाती है। 40 सेकंड में एक पदार्थ की सांद्रता प्रारंभिक सांद्रता की आधी रह जाती है, तो इस अभिक्रिया के वेग स्थिरांक की गणना करना है। अब ध्यान दीजिए दोस्तों, 40 सेकंड। अच्छा ये बताइए दोस्तों, जब यहाँ पर देखिए हमने क्या कहा, एक प्रथम कोटि की अभिक्रिया में 40 सेकंड में एक पदार्थ की सांद्रता प्रारंभिक सांद्रता की आधी रह जाती है। प्रारंभिक सांद्रता की आधी रह जाती है 40 सेकंड में। दोस्तों अगर सांद्रता आधी रह गई तो ये टी क्या हो जाएगा दोस्तों, आधा हो जाएगा, यानी टी हाफ दिया है। टी हाफ दोस्तों क्या हो जाएगा, 40 के इक्वल टू क्या, question mark K equal to zero point six nine three two upon T half, right. तो दोस्तों यहाँ पर टी हाफ का वैल्यू रखेंगे zero point six nine three two upon T half का वैल्यू चालीस रखा दोस्तों, ये आंसर निकल के आ जाता है, राइट। अब यहाँ पर हम लोग थर्ड नंबर के क्वेश्चन के बारे में जिक्र करेंगे। प्रथम कोटि की अभिक्रिया के लिए अर्धायु कितना है दोस्तों, उनहत्तर दशमलव तीन सेकंड है। अब जरा ध्यान दीजिएगा, प्रथम कोटि की अभिक्रिया के लिए अर्धायु उनहत्तर दशमलव तीन सेकंड है। इस अभिक्रिया के लिए वेग स्थिरांक की गणना करो, right. T half equal to दोस्तों उनहत्तर दशमलव तीन है, तो के इक्वल टू दोस्तों zero point six nine three two upon T half, right. K equal to zero point six nine three two upon T half का दोस्तों वैल्यू कितना है, यहाँ उनहत्तर दशमलव तीन है, और जब इसे डिवाइड करते हैं ये दोस्तों वैल्यू निकल के आता है। यहाँ पे देखिए दोस्तों एक क्वेश्चन क्या था, प्रथम कोटि की अभिक्रिया के लिए अर्धायु यानी टी हाफ इतना दिया है सेकंड, इस अभिक्रिया के लिए वेग स्थिरांक की गणना करो। टी हाफ दोस्तों इतना दिया है तो वेग स्थिरांक गणना करना, टी हाफ का वैल्यू रख दो और सीधा ये आंसर निकल के आ जाएगा, राइट। तो इस प्रकार से दोस्तों हम लोग सीख पाए।
शून्य कोट की अभिक्रिया के बारे में सबसे पहला वीडियो लेक्चर, फिर प्रथम कोट की अभिक्रिया उनसे संबंधित न्यूमेरिकलों के बारे में सीखा। फिर प्रथम कोट की अभिक्रिया में दोस्तों आता है अर्धायु काल, इसके बारे में हमने जिक्र किया। और दोस्तों इसके बाद हम लोग अगले वीडियो लेक्चर मुलाकात करेंगे। और यदि आप चैनल पर नए हैं तो सबसे पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और अपने दोस्तों के पास शेयर करना ना भूलना। Thanks for watching, thanks for धन्यवाद।